नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि charpai के अंदर एक नई डिज़ाइन आपको दिखा रहा हूँ मैं, यही डिज़ाइन आपको बताने वाला हूँ मैं कि डिज़ाइन कैसे बनेगी और कितनी रस्सी इसको दबानी है, कितनी रस्सी उठानी है, ये सभी चीज़ मैं एक एक चीज़ आपको बताऊंगा दोस्तों। कितनी रस्सी आपको येलो वाली लेनी है, कितनी ये ब्लू वाली ब्लू रस्सी लेनी है, ये मैं आपको बता दूंगा, तो आसानी से आप ताकि डिज़ाइन बना सकें। देखो यहाँ मैंने ये येलो रस्सी नहीं डाली क्योंकि मेरे पास येलो रस्सी नहीं थी, थोड़ी कम थी। या आपको ये डिज़ाइन बनानी है तो आपको हर में ये येलो वाली रस्सी भी डालनी होंगी आपको, तो इस बात का विशेषकर आपको ध्यान रखना है। ये दो कलर में यदि आपको रस्सी डालनी है, ये डिज़ाइन बनानी, तो दो कलर की कम से कम रस्सी चाहिए, या आप तीन कलर की भी डाल सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास दो ही कलर की रस्सी थी इसलिए मैंने दो ही कलर की डाली है। और ये मैंने part 2 बता रहा हूँ दोस्तों आपको, पार्ट 1 मैंने बता दिया है। यदि वो वीडियो आपने देख ली है तो बहुत बहुत धन्यवाद। यदि नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल का बटन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। ये स्टार्टिंग से कैसे रस्सी डालेंगे वो सभी चीज़ मैंने पहले वाली वीडियो में बता दिया है। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों। मैं आपको एक बेसिक बता देता हूँ कि मैंने ये नीले वाली रस्सी है, ये छः रस्सी डाली है, फिर येलो वाली रस्सी है, ये नौ रस्सी डाली है। तो इस बात का विशेषकर आपको ध्यान रखनी है। इसमें कितनी रस्सी दबानी है, कितनी रस्सी उठानी है, वो मैंने इससे पहले वाली वीडियो में पार्ट 1 में बता दिया है, तो आप वो आसानी से देख सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों आपको एक साथ तीन डिजाइन दिखेंगे। देखो एक डिजाइन यहाँ पे, ये दो एक डिजाइन बन गई है और ये दूसरी डिजाइन हमारी बनना शुरू हो रही है और तीसरी डिजाइन भी यहीं आपको बनेगी, तो आसानी से वो देख पाएंगे। एक डिजाइन में हमारे जो स्टार है ये इस प्रकार से फूल चलेंगे और जब दूसरा स्टार यहाँ बनेगा तो अलग यहाँ फूल बनेंगे। वो भी आपको दिखा दूंगा कि अलग ये स्टार हमारा बनेगा, आगे किस प्रकार से फूल बनेगा वो वो मैं इस part 2 में बताऊंगा। और ये स्टार हमारा पूरा किस प्रकार से बनाना है। और दोस्तों आपको एक बात बता देता हूँ मैं कि ये स्टार आपको ब्लू वाली रस्सी में दबाना है, बनाना है तो अलग आपको रस्सी दबाना और उठाना होगा। उसके बारे में मैंने एक वीडियो बना रखा है ऑलरेडी, तो वो आप देख सकते हैं। यदि वो भी नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। यदि आपको ये स्टार दिख रहा है, आपको ये ब्लू वाली रस्सी में बनाना है तो, और ये ब्लू वाला जो डाई आपको दिख रहा है ये फूल हमारा ये येलो वाली रस्सी में बन जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, शुरू करता हूँ मैं। अब यहाँ देखो मैंने यहाँ पांच रस्सी उठाई, पांच दबाई, फिर एक रस्सी उठाई थी, फिर पांच दबाई, पांच उठाई, एक दबाई, पांच उठाई, पांच दबाई, एक उठाई है, फिर पांच दबाई, पांच उठाई, एक दबाई। तो हर में आपको पांच दबाकर पांच उठानी है। तो एक रस्सी जो दबेगी उसको दबा दीजिए, जो रस्सी उठेगी उसको उठा दीजिए। ये हर रस्सियों में इस प्रकार से ही करना है आपको। फिर दूसरी रस्सी में क्या करना है दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक रस्सी दबाई है, अब आपके काम की बात है, ध्यान दीजिए आप थोड़ा। एक रस्सी दबाइए, फिर पांच उठाई, नौ रस्सी दबाई यहाँ पे, फिर पांच उठाई, तीन दबाई, फिर पांच उठाई, नौ दबाई, पांच उठाई, तीन दबाई, पांच उठाई, नौ दबाई, पांच उठाई, तीन दबाई। अब दोस्तों आपको एक बात बता देता हूँ मैं, ये येलो वाला आपको दिख रहे हैं, येलो तीनों, ये दोनों आपको येलो दिख रहे हैं निशान, इसमें सेम रस्सी होंगी। तो अगर यहाँ तीन दबी तो यहाँ भी तीन दबेंगी, और इसी में ब्लू वाले में यदि यहाँ नौ रस्सी दबी तो यहाँ भी नौ रस्सी, यहाँ भी नौ रस्सी। तो इस बात का आपको विशेषकर ध्यान रखना है। एक बार आपको पांच दबाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर पांच दबाकर नौ रस्सी दबानी है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ दो रस्सी दबाई है, फिर पांच उठाई सात दबाई, फिर पांच उठाई पांच दबाई, फिर पांच उठाई सात दबाई, पांच उठाई पांच दबाई, पांच उठाई सात दबाई, पांच उठाई पांच दबाई। तो इस प्रकार से एक बार मैंने पांच उठाकर सात रस्सी दबाई है, फिर पांच उठाकर पांच रस्सी दबाई। अब कई दोस्तों का कमेंट आ रहा है कि आप पांच रस्सी किसे बोलते हैं, दो रस्सी किसको बोलते हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ आज। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको ध्यान रखना है, हर बार आपको यहाँ ब्लू रस्सी को देखना है और येलो वाली रस्सी को भी देखना है आपको। ये देखो सीक्वेंस हमारा बन रहा है, यहाँ पे तीन दबाई, एक दबाई, फिर तीन, फिर पाँच, और यहाँ पे देखो एक उठाई, फिर नौ, फिर सात। इधर घटती जाएंगे हमारी, इधर बढ़ती हुई जाएंगी इस रस्सी, इधर घटेंगे तो इधर बढ़ेंगे। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। एक और टिप्स को आपको ध्यान रखना है कि क्या क्या हमें दबानी है, क्या रस्सी उठानी है, वो सभी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, इसलिए आसानी से आप ये डिजाइन बना सकें। और इस प्रकार से मैंने बहुत सी वीडियो देखी थी चैनल पे भी, यूट्यूब पे भी आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से आपको कोई भी नहीं बताएगा कि इतनी रस्सी आपको दबाना है, कितनी रस्सी उठाना है। सिर्फ आपको वीडियो जरूर मिल जाएंगी कि चारपाई की इस प्रकार से हमें चारपाई बनानी है, लेकिन उसके बारे में आपको हर डिजाइन के बारे में या नाम के बारे में ये कोई भी नहीं बता पाएगा कि इतनी रस्सी आप दबा दीजिए, इतनी रस्सी उठा दीजिए तो ये अक्षर बनेगा, या इतनी रस्सी आप दबाओगे तो इतनी रस्सी उठाओगे तो ये डिजाइन बनेगी। लेकिन मैं आज आपको सभी चीज़ बताने जा रहा हूँ कि इतनी रस्सी दबाने पर यह डिजाइन बनती है, इतनी रस्सी दबाने पर आपको ये नाम बनता है, ये अक्षर बनता है, Hindi में और इंग्लिश में मैंने बताए हैं। तो आसानी से आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हर एक और टिप्स मैंने बताई है कि ए बनाना है या जेड बनाना है या आपको एम बनाना है तो कितनी रस्सी आपको दबानी होगी, कितनी रस्सी उठानी होगी। तो Hindi में मैंने मेरा भारत लिखकर दिखाया था, उसमें मैंने बताया था। अब आगे रस्सी मैं आपको डाल के बता देता हूँ किस प्रकार से बंद करना है। हाँ तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि इस प्रकार से यहाँ पे डिजाइन बनेगी और ये हमारा स्टार पूरा हो जाएगा इस प्रकार से। ये देखो पहले छः, फिर नौ रस्सी, फिर आपको ये छः रस्सी डालनी है। तो छः रस्सी डालते ही दोस्तों हमारा ये स्टार पूरा हो जाएगा इस प्रकार से। और आगे रस्सी कैसे डलेंगी वही मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन ये हमारा स्टार पूरा हो गया है। यहाँ से देखो अलग डिजाइन ये बनती हुई आपको नजर आ रही है, फूल, ये फूल अलग बनते रहे हैं हमारे, और यहाँ भी एक अलग डिजाइन बनेगी। वो डिजाइन कैसे बनेगी वही मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको डिजाइन बनानी है।
तो फिर दोस्तों यहाँ पे मैंने तीन रस्सी दबाई यहाँ पे, फिर पाँच उठाई, पाँच दबाई, फिर पाँच उठाई, सात रस्सी दबाई यहाँ पे, फिर पाँच उठाई, पाँच दबाई, पाँच उठाई, सात दबाई, पाँच उठाई, पाँच दबाई, पाँच उठाई, सात दबाई। तो इस प्रकार से पाँच उठाकर आपको पाँच रस्सी दबानी है, फिर पाँच उठाकर सात रस्सी दबानी है। मैं पूरा आपको दिखा देता हूँ। ये आगे का डिजाइन देखो, अलग डिजाइन ये आपको दिखेगी, क्योंकि हमारी ब्लू रस्सी है इसलिए आपको सही डिजाइन नहीं दिखेगा। ये एकदम सेम डिजाइन हमारी यही दिखेगा आपको, इसलिए ये आप स्टार देखिए दोनों। तो ये डिजाइन आगे आपको अभी या मेरी ब्लू रस्सी नहीं होने के कारण से आपको सही नहीं दिख पा रहा है, लेकिन आपको ये ब्लू देखो येलो वाली रस्सी में अलग डिजाइन आपको दिख पा रही है, ये भी एक अलग डिजाइन है। और ये टोटल दोस्तों मैंने 120 रस्सी डाली है, ये आपको बता देता हूँ। और हर इसमें दसवीं रस्सी पर एक उठी है, दबी है हर दसवीं रस्सी पे, पाँच उठाकर पाँच दबाकर। ये मैंने स्टार्टिंग किया था, तो आप पहले वाली वीडियो में देख सकते हैं किस प्रकार से स्टार्टिंग किया था। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे मैंने चार रस्सी दबाई है, फिर पाँच उठाई, तीन दबाई, पाँच उठाई, नौ दबाई, पाँच उठाई, तीन दबाई, पाँच उठाई, नौ दबाई, पाँच उठाई, तीन दबाई, पाँच उठाई, नौ दबाई। तो एक बार आपको दोस्तों पाँच उठाकर तीन दब तीन दबानी है, फिर पाँच उठाकर नौ रस्सी दबानी है। तो इस बात का विशेषकर ध्यान रखना है। और ये भी देखो सीक्वेंस हमारा बनता हुआ नजर आ रहा है। एक बार यहाँ पे हमने एक उठाई, फिर दो, फिर तीन, चार, पाँच, फिर यहाँ भी एक दबाई, फिर दो दबाई, तीन दबाई, चार दबाई, अब यहाँ पाँच दबा देंगे हम। ये भी देखो आप सीक्वेंस हमारा अलग ही बनता जा रहा है। यदि भी इसके अंत में आप देखेंगे तो जितनी रस्सी आपको दब रही है यहाँ पे दबा दीजिए, उतनी रस्सी उठ रही है वो उठा दीजिए अंत में, सिर्फ इससे पहले हमारी डिजाइन बनेगी। तो इस बात का भी आपको विशेषकर ध्यान रखना है। मैं आगे रस्सी क्या किया मैंने, पांच दबाकर पांच उठाई, फिर यहाँ एक रस्सी दबाई, फिर पांच उठाई, पांच दबाई, फिर एक रस्सी उठाई है, फिर पांच दबाई, पांच उठाई, एक दबाई, पांच उठाई, पांच दबाई, एक उठाई है। एक सिंगल रस्सी आप जोड़ा से, मैं बोलता हूँ इस रस्सी को, ये देखो जोड़ा से हमारी रस्सी है, इस बात का आप ध्यान दीजिए। तो इस प्रकार से पांच उठाकर पांच दबानी है, फिर एक दबाई, पांच उठाकर पांच दबाई, फिर एक उठाई है, पांच दबाई, पांच उठाई, फिर एक दबाई यहाँ, फिर पांच दबाई, पांच उठाई, पांच दबाई, फिर एक उठाई है। तो इस प्रकार से मैंने डिजाइन बनाई है। अब आगे रस्सी भी कैसे डालेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आगे भी दोस्तों ये बिल्ली वाली रस्सी ही डालनी है आपको, इस बात का भी ध्यान रखना है। और कितनी डालनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। हाँ तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि इस प्रकार की मेरी डिजाइन पूरी बनेगी। ये charpai में आपको मैं सभी फूल बना के बता दिया है। अलग इसमें देखो दोस्तों ये डिजाइन हमारी अलग है, ये फूल अलग है, ये फूल अलग है, ये स्टार अलग है। तो इस प्रकार से मैंने देखो एक दो तीन चार, चार प्रकार की डिजाइन मैंने आपको दिखाई है। ये इसी प्रकार से आप बना सकते हैं। और इसमें कितनी रस्सी आपको दबानी है, कितनी रस्सी उठानी है वो भी मैं आपको बता दूंगा। और येलो वाली रस्सी है और ब्लू वाली रस्सी है, कितनी कितनी डालनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और इससे आगे कैसे बनाएंगे वो भी चीज़ आपको बताऊंगा। तो चलते हैं, एक बार मैं आपको रस्सी बता देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने क्या किया है, यहाँ चार रस्सी मैंने दबाई है, फिर पाँच उठाकर तीन दबाई, फिर पाँच उठाकर नौ दबाई, पाँच उठाकर तीन दबाई, पाँच उठाकर नौ दबाई, पाँच उठाकर तीन दबाई। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे तीन रस्सी दबाई है, फिर पाँच उठाई पाँच दबाई, पाँच उठाई सात दबाई, पाँच उठाई पाँच दबाई, पाँच उठाई सात दबाई, फिर पाँच उठाई पाँच दबाई, पाँच उठाई सात दबाई। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे दो रस्सी दबाई है, फिर पाँच उठाई यहाँ सात दबाई है, फिर पाँच उठाई पाँच दबाई, पाँच उठाई सात दबाई, पाँच उठाई पाँच दबाई, पाँच उठाई सात दबाई। देखो यहाँ हमने सात दबाई है और यहाँ पे पाँच दबाई है। तो इस बात का आपको विशेषकर ध्यान रखना है। और ये टोटल कितने रस्सी हैं वही मैं आपको बता दूंगा। फिर उसके बाद दोस्तों एक दबाई यहाँ पे, फिर पाँच उठाई नौ दबाई, पाँच उठाई तीन दबाई, पाँच उठाई नौ दबाई, पाँच उठाई तीन दबाई, पाँच उठाई नौ दबाई, पाँच उठाई तीन दबाई। फिर उसके बाद में यहाँ पे मैंने पाँच उठाई पाँच दबाई, फिर एक रस्सी उठाई है, फिर पाँच दबाई पाँच उठाई एक दबाई, पाँच उठाई पाँच दबाई, फिर एक रस्सी उठाई है, पाँच दबाई पाँच उठाई एक रस्सी उठाई। मतलब पाँच रस्सी दबाकर पाँच रस्सी उठाकर आपको एक रस्सी दबानी है। अब ये ब्लू वाली रस्सी आपको टोटल कितनी डालनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारी ग्यारह रस्सी आपको डालनी है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये ग्यारह रस्सी डालनी है तो ये हमारा फूल बन जाएगा। ये पाँच का हमारे सेंटर में आ जाएगा। यहाँ पे ये छः नंबर रस्सी डालोगे, पाँच इधर तो छः नंबर रस्सी सेंटर में आएगा, फिर उसके ऊपर आपको पाँच रस्सी डालना होगा। इस बात का भी आपको ध्यान रखना। जैसे ये सेंटर पीली वाली रस्सी आपको दिख रही है, ये सेंटर है, इसके नीचे पांच रस्सी हैं, इसके ऊपर पांच रस्सी हैं, ये छह नंबर रस्सी बीच में है, तो ये ग्यारह रस्सियाँ पूरी। अब आगे की डिजाइन कैसे शुरू करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब दोस्तों हम यहाँ पे खड़े हैं, देखो एक एक दबा दिया हमने, तो ये आपको फूल दिख पा रहे हैं, ये ग्यारह नौ रस्सी है, ये नौ रस्सी आपको यहाँ डालनी है। जैसे ये डिजाइन आपको यहाँ बन जाएगी, ये डिजाइन यहाँ बन जाएगी।
जैसे यहाँ पे देखो हमने ये तीन उठाई तो यहाँ पे तीन रस्सी उठ जाएंगी, फिर यहाँ पे पांच दबकर नौ रस्सी उठी तो यहाँ पे नौ रस्सी उठ जाएंगी। तो इस प्रकार से ये नौ रस्सी हमने डाली है, ये नौ रस्सी आपको आगे डालनी होंगी। वो मैं पहले वाली वीडियो में बता दिया था किस प्रकार से रस्सी डालनी है। तो इसको देखकर आपको ये डिजाइन आपको देखे तीन उठनी तो यहाँ तीन रस्सी उठा दी, फिर यहाँ पाँच तो यहाँ पाँच उठा दीजिए। अगर यहाँ देखो नौ रस्सी दबी है तो यहाँ नौ रस्सी उठा दीजिए, फिर यहाँ सात रस्सी उठी तो सात उठानी है। तो इस डिजाइन को देखकर आपको आगे की डिजाइन शुरू करनी है। तो इसी प्रकार आपको पीछे की रस्सी देखकर आपको आगे की डिजाइन बना सकते हैं। अगर मैं पूरी charpai बनाकर बताऊंगा तो आपको बहुत सी लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं आपको इसी में समझा रहा हूँ कि किस प्रकार से आगे की डिजाइन शुरू करनी है आपको। तो इससे आगे, इससे आगे दोस्तों येलो वाली रस्सी आपको डालनी है, इस बात का भी ध्यान रखना है। येलो वाली रस्सी आपके नौ रस्सी डलेंगी, ये मैंने स्टार बनाकर आपको बताया है। फिर ये ब्लू वाली रस्सी ग्यारह रस्सी डलेंगी, तो इस बात का भी विशेषकर ध्यान रखें। अब ये पूरी डिजाइन आपको दिखा देता हूँ मैं। तो इस प्रकार से डिजाइन आप बनाएंगे। देखो दोस्तों ये हमारी पूरी डिजाइन आप देख पा रहे हैं, बहुत ही आसान डिजाइन मैंने बनाई है और आगे कैसे शुरू करना है वो भी मैंने बता दिया आपको। तो इस प्रकार से इसको देखकर आप आगे शुरू कर सकते हैं, आपको किसी को भी पूछने की ज़रूरत नहीं होगी। सिर्फ ये येलो वाली रस्सी आप देख पा रहे हैं, ये स्टार्ट किया था मैंने यहाँ पे, तो इसी प्रकार यहाँ स्टार्ट करना है। यहाँ आपको तीन रस्सी उठेंगी, तो ये आप हमारी चार करके आप तीन रस्सी उठा दीजिए, तो इस प्रकार स्टार्ट हो जाएंगे हमारी। स्टार्टिंग कैसे, यहाँ पे चार रस्सी उठाएंगे, फिर पांच दबाकर तीन उठाएंगे, फिर पांच दबाकर नौ रस्सी उठाएंगे। इस प्रकार से स्टार्ट करना है। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि इस वीडियो संबंधी आपको कोई भी हेल्प चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।